Hello dear students, I am your chemistry teacher doctor Abdul Wajid और आज मैं आप लोगों के सामने टॉपिक लेकर आया हूँ hybridization का। बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है hybridization का, Chemistry में वर्सटाइल टॉपिक है, इनऑर्गेनिक का बेसिक और फंडामेंटल टॉपिक है और तुम ये भी कह सकते हैं it is nothing but the base of Chemical Bonding के अंदर भी आने वाला एक बहुत ही फंडामेंटल और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, that is called as hybridization. Okay, last lecture में अपने hybridization स्टार्ट कर दिए थे, आज और उसके रिलेटेड एग्जाम्पल्स और फर्दर दूसरे जो hybridization अपने बाकी थे वो आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे अपन। सो स्टार्ट करते हैं topic, what do mean by hybridization. Hybridization basically कैसा होता है, हाइब्रिड चीज़ बनाना। अपने को पता है, एक बेसिक आइडिया अपने दिमाग में रहता है कि हाइब्रिड चीज़ किसको कहते हैं, दो चीज़ों का कुछ कॉम्बिनेशन हो सकता है। वैसे ही कुछ कंसेप्ट है hybridization का, जिसके अंदर Atomic Orbital को अपन मिक्स करते हैं। क्या करते हैं, Atomic Orbital को अपन मिक्स करते हैं। लास्ट लेक्चर में अपन ने कुछ sp hybrid orbital के बारे में डिस्कस किया था, sp hybridization के बारे में डिस्कस किया था, जिसके अंदर एस ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल एक दूसरे के साथ मिक्स करते, एक एस और एक पी ऑर्बिटल कंबाइन होते तो एक और एक हो गए दो, तो टोटल अपने पास में दो sp hybrid orbital तैयार होते। ठीक है ना, ये गणित आपको समझ में आना चाहिए। एक एस ऑर्बिटल और एक पी ऑर्बिटल, टोटल कितने बने, दो sp hybrid orbital. तो इसको कहते हैं sp hybridization. ये अपना प्रीवियस लेक्चर के अंदर हुआ था डिस्कस कि sp hybrid orbital किसको कहते हैं। अब जो दो बने ऑर्बिटल, नए वाले जो ऑर्बिटल बनते हैं उनकी एनर्जी और उनकी सिमेट्री, मतलब वो देखने में सिमिलर रहेंगे। जैसे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है sp hybrid orbital, तो उनका जो शेप आता है वो कैसा रहता है, लीनियर रहता है। ठीक है ना, कैसा रहता है, 180 से लीनियर उनका शेप रहता है। ये डायग्राम देखकर आपको समझ में आ रहा होगा। एक रिप्रेजेंटेशन भी बता देता मैं आप लोगों को यहाँ पर, सिंपल रिप्रेजेंटेशन। सपोज यहाँ पर ये बी सी एल टू का एक एग्जांपल कंसिडर करो, तो यहाँ पर ये बीच में सेंट्रल एटम रहता है और ये दो हाइब्रिड ऑर्बिटल तुम यहाँ पर ऐसे बता सकते हैं, ये ऐसे। तो इनका जो शेप रहता है वो कैसा आता है, ये लीनियर, 180 का बॉन्ड एंगल आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर। ठीक है, okay, let's proceed. Next hybridization is S P hybrid, S P two hybrid orbital. S P मतलब क्या, एक एस एक पी कंबाइन हो रहे तो that is called as S P hybridization. So what do mean by S P two hybridization और उसकी डेफिनेशन। तो एस पी टू के अंदर क्या करते हैं अपन, जैसा उसके नाम से पता चल रहा है, उसके अंदर मिक्सिंग होती है और रिकास्टिंग होती है। मिक्स होना और रिकास्ट होना है ना, फिर से यूज़ करना, दोबारा यूज़ करना, that is called as recasting. So एक एस लेते हैं और इसके अंदर दो पी ऑर्बिटल लेते हैं। समझ में आ रहा है कि सबके एस पी टू मतलब क्या है, एक एस, एक ही एटम क्या, द कंडीशन इज एक ही एटम का एक एस हाइब्रिड, एक एस Atomic Orbital और दो पी Atomic Orbital, ये दोनों एक दूसरे के साथ कंबाइन हो गए तो कितने हो रहे टोटल, एक एस ओके और दो पी, टोटल तीन S P two hybrid orbital तैयार होते हैं, जिनकी जो एनर्जी है और सिमेट्री है वो कैसी रहती है, सेम रहती है। सो डेफिनेशन नोट डाउन करो in your copy, what do mean by S P two hybridization, mixing and recasting of one S and two P atomic orbitals.
मिक्सिंग, मिक्स करना एंड रिकास्टिंग मतलब दोबारा यूज़ करना, फिर से यूज़ करना, that is called as S P two hybridization and the new hybrid orbital are called as S P two hybrid orbitals. For example एक एग्जांपल कंसिडर करते हैं बी एफ थ्री की। इसके अंदर सेंटर में क्या है, बोरॉन है। ओके, बोरॉन क्या है इसके अंदर सेंटर में। इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के बाद क्या करो, इसमें से एक एस और दो पी Atomic Orbital को एक दूसरे के साथ कंबाइन करो, वो बन जाते हैं S P two. S P two total कितने बने, तीन S P two hybrid orbital बनते। ओके, अब उसके अंदर इलेक्ट्रॉन को सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूट कर दो, एक दो तीन। ओके, इलेक्ट्रॉन कैसा फिल करना हमेशा, वहाँ पर जो अपने एटॉमिक स्ट्रक्चर के रूल्स है, मतलब हंड्स रूल, पॉलीज रूल है ना, वो अपने पास में प्रॉपरली फिल होना चाहिए, फॉलो होना चाहिए। तो यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन अगर है, जैसे पहली डायग्राम, इसके अंदर आपको टोटल दो इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं और पी के अंदर एक इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, टोटल इलेक्ट्रॉन तीन हो गया। तो अब यहाँ पर आपको सिस्टमेटिकली डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा उसको, एक इसमें डालो, एक इसमें डालो और एक इसमें डालो, इस टाइप में आपको प्रॉपरली फिल करना पड़ेगा उसको, ठीक है ना। आप ऐसा नहीं कर सकते कि तीन इलेक्ट्रॉन है तो पहले में दो डाल दो, बाद में एक डाल दो, नहीं, सिमेट्रिकली एक दो तीन जितने अपने पास में हाइब्रिड ऑर्बिटल है उसके अंदर एक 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 इलेक्ट्रॉन फिल करना पड़ेगा। फिर इलेक्ट्रॉन अगर जो बच जाते हैं तो फिर से वापस इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं अपन। तो S P two hybrid orbital किसको कहते हैं अपन, mixing and recasting of one S and two P hybrid orbital, that is called as S P two hybrid orbitals and the process is called as S P two hybridization, ठीक है। एस पी थ्री hybridization किसको कहते हैं, जैसा आप लोगों को अगर पहले दो समझे होंगे तो तीसरा आसानी से समझ में आ जाएगा। What do mean by S P three hybridization. So इसके अंदर मिक्सिंग होती है और रिकास्टिंग होती है one S and three P atomic orbital की। I repeat, इसके अंदर मिक्सिंग और रिकास्टिंग होती है one S and three P atomic orbital की, तो टोटल बन जाते हैं इसमें चार S P three hybrid orbital and the process is called as S P three hybridization. Getting or not? So the process of mixing and recasting of 1s and 3p orbital of valence shell definitely same atom के of nearly same energy to produce four new sp3 hybrid orbital of equal energy and shape. ये डेफिनेशन जो आपको इतनी बड़ी दिखाई दे रही है उसका कोई टेंशन नहीं है, वो वैसे ही बोलते बोलते याद आती है। That is the mixing and recasting of one S and three P orbital, it gives the sp3 hybrid orbitals. Total कितनी, चार, कारण मिक्स होने वाले ऑर्बिटल कितने हैं, वन एस है और थ्री पी है, that is called as sp3 hybridization. So next उसके एग्जांपल मीथेन है, बहुत पॉपुलर एग्जांपल, आप लोगों ने इलेवंथ क्लास के अंदर पढ़ा होगा एग्जांपल Chemical Bonding के अंदर, S P three hybridization methane के अंदर टेट्राहेड्रल इसका शेप आता है, इसके अंदर एक एस और तीन पी Atomic Orbital एक दूसरे के साथ कंबाइन होते हैं और चार हाइब्रिड ऑर्बिटल तैयार होते हैं। उसके बाद उसके अंदर इलेक्ट्रॉन को फिलअप कर दो, ठीक है ना, चार का शेप कैसा आएगा फिर टेट्राहेड्रल टाइप का शेप आता है। इसका और भी दूसरे एग्जाम्पल है, जैसे एक एग्जाम्पल है इसके अंदर अमोनिया मॉलिक्यूल की, इसके अंदर भी एस पी थ्री hybridization मिलता है, ठीक है। एक बात खास है जो इसमें याद रखना है आपको कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं अपन, तो इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन फिल होते हैं चार। कितने इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन फिल करना है, तो अपन फिलिंग कैसे शुरू करेंगे, सॉरी पाँच इलेक्ट्रॉन है इसके अंदर, पाँच इलेक्ट्रॉन फिल करना है, तो फिलिंग कैसे स्टार्ट करते हैं, एक दो तीन चार, ऐसा फिल हो जाते हैं पहले एक दो तीन, चार। अब पांचवा इलेक्ट्रॉन बच गया तो उसको पहले हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर डालना पड़ता है। तो यहाँ पर पहले वाला जो sp3 दिख रहा है उसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन आ गए। तो ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ये आप फर्दर बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते, इनको कहते हैं लोन पेयर। येऊन आला का लक्षात सर्वांना? जो इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते उनको कहते हैं लोन पेयर्स। ओके, और बाकी जो sp3 के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन दिख रहा है वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेंगे और दूसरे Atomic Orbital के साथ ओवरलैप करेंगे, म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन करेंगे और कोवेलेंट बॉन्ड तैयार होंगे। लेकिन, लेकिन जो दो इलेक्ट्रॉन आपको दे, दिख रहा है वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे and that will remain as a lone pair. जैसा कि आपको पता है कि अमोनिया में नाइट्रोजन पर, नाइट्रोजन पर ऐसा आपको लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दिखाई देते हैं। ओके, एक और ये दो इलेक्ट्रॉन ऐसे यहाँ पर आपको दिखते हैं। ठीक है, थोड़ा सा शेप जो है ना डिस्टर्ब होता है तो उसको कहते हैं डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल टाइप का शेप या पिरामिड जैसा दिखाई देता है, that is called as pyramidal type का shape. Next example water molecule की एग्जांपल कंसिडर करते हैं। इसके अंदर भी sp3 hybridization होता है। ठीक है, फर्क क्या है इसके अंदर पता है कि इसके अंदर एक और दो, दो sp3 के अंदर दो दो इलेक्ट्रॉन आते हैं, मतलब ये अगेन अपने पास में दो लोन पेयर तैयार हो गए। तो ऑक्सीजन पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने रहते हैं, दो रहते हैं। ठीक है, हर एक ऑक्सीजन पर अपने पास में H2 अगर तुम बनाए H2O तो उसमें ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन कितने आते हैं, टोटल चार इलेक्ट्रॉन फ्री है, मतलब दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, एक लोन पेयर म्हणजे दोन इलेक्ट्रॉन। ठीक है, इसका शेप और भी ज़्यादा डिस्टॉर्ट होता है, वी शेप टाइप आता है इसका, कैसा आता है, वी शेप जैसा आता है इसका। Okay, next hybridization that is called as sp3d hybridization. उसकी डेफिनेशन पता चल जाती है अपने को, उसके नाम से पता चल रहा है। एक एस लेना है, तीन पी लेना है और एक डी लेना है। समझ में आ रहा है सबको? Mixing and recasting of one S, three P and one D hybrid, uh, atomic orbital of same atom of valence shell of nearly same energy to produce five new sp3d hybrid orbital. Correct और not? Total कितने बने, एक एस, तीन पी, कितने हो गए चार, और एक डी कितने झाले पाँच। तो पाँच न्यू हाइब्रिड ऑर्बिटल अपने पास में तैयार होंगे जिनकी एनर्जी और जो देखने में सेम रहेंगे। तो डेफिनेशन सब फिर से रिकॉल करो, mixing and recasting of one S, three P and one D orbital of same atom of nearly same energy to produce five new hybrid orbital of equal energy and equal shape is called as sp3d hybridization. ठीक है ना, एग्जांपल कंसिडर करते हैं इसकी। Phosphorus pentachloride PCl5 molecule. PCl5 molecule के अंदर क्या क्या करना पड़ेगा आपको, एक एस लेना पड़ेगा, नीचे आपको एक एस दिख रहा है यहाँ पर, उसके बाद में तीन पी लेना पड़ेगा, ये आ गया तीन पी और डी, टोटल डी कितने रहते हैं अपने पास में पाँच, तो पाँच में से दो ही डी यूज, एक ही डी यूज करना है।
ठीक है ना। तो एक एस है, तीन पी है और एक डी है, टोटल कितने बन गए, पाँच हाइब्रिड ऑर्बिटल तैयार हो गए। इलेक्ट्रॉन चेक करो कितने हैं, तो अवेलेबल अपने पास में दो तीन चार पाँच, पाँच इलेक्ट्रॉन है। पाँच इलेक्ट्रॉन को सिमेट्रिकली फील्ड आसानी से हो जाते हो, ठीक है। सो हर एक के अंदर एक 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 इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। वो एक एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ म्यूचुअल शेयरिंग करेगा और पाँच पी सी एल फाइव की बॉन्ड तैयार हो जाती है अपने पास में, ठीक है, जिसका रिप्रेजेंटेशन आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा। पाँच में से तीन जो बॉन्ड रहती है वो प्लेनर रहती ऐसा, और दो जो बॉन्ड रहती है एक ऐसी रहती है और एक ऐसी रहती है। सेंटर में आ जाएगा यहाँ पर फास्फोरस और पाँच कॉर्नर पर आ जाएँगे पाँच क्लोरीन, ठीक है। एक थ्री डी इमेज भी देख लो इसकी, इस टाइप में आती है, मतलब तीन क्लोरीन पेपर पर है, एक क्लोरीन प्लेन के ऊपर, एक क्लोरीन प्लेन के नीचे है, ठीक है। नेक्स्ट Hybridization है S P three D two hybridization. जैसे कि नाम से पता चलता है इसकी डेफिनेशन, एक एस आएगा इसके अंदर, तीन पी आएँगे इसमें और दो डी आएँगे। Mixing and recasting of one S, three P and two D atomic orbital of same atom of nearly same energy to produce six new S P three D two, sorry यहाँ पर क्या लिखना है आपको, S P three D two D two hybrid orbitals of equal energy and shape is called as S P three D two hybridization. Octahedral type के जो मॉलिक्यूल है इसके एग्जांपल में आते हैं, जैसे S F six molecule, sulphur की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है, उसके अंदर यूज कितने करना है अपने को, एक एस ऑर्बिटल, तीन पी ऑर्बिटल और दो डी ऑर्बिटल। ये आ गया एक एस और ये पी और कितने यूज करना है, तीन, और डी कितने यूज करना है, दो। टोटल कितने बने, तीन चार और एक पाँच, ठीक है, पाँच और एक छः, टोटल छः हाइब्रिड ऑर्बिटल तैयार हो गए। इलेक्ट्रॉन भी कितने अवेलेबल है चेक करो, दो चार पाँच और एक छः इलेक्ट्रॉन है। तो सभी हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन प्रॉपरली फिल हो जाता और ये फ्लोरीन के एक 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 इलेक्ट्रॉन के साथ म्यूचुअल शेयरिंग करता है, अपने पास में एस एफ सिक्स मॉलिक्यूल तैयार हो जाता, ठीक है। तो ये वो अपना S P three D two hybridization with the example of S F six molecule. Octahedral type आता है, इसके अंदर चार जो फ्लोरीन रहता है वो प्लेन पर रहते हैं, एक दो तीन चार, और एक फ्लोरीन प्लेन के ऊपर, एक फ्लोरीन प्लेन के नीचे, ठीक है ना। ये इस टाइप में इसका ऑक्टाहेड्रल टाइप की स्ट्रक्चर आते हैं। इसका एक थ्री डी इमेज भी शेयर कर रहा हूँ मैं आपके साथ, वो देख लो इस टाइप में, ठीक है। लास्ट वाला Hybridization है S P three D three hybridization. जैसे इसके नाम से पता चलता है, mixing and recasting of one S, three P and three D atomic orbital of same atom of nearly same energy to produce seven, कितनी झाले टोटल, सात, सात new hybrid orbital of equal energy and equal shape are called as S P three D three hybridization. और इसकी बहुत पॉपुलर एग्जांपल है I F seven molecule, ठीक है ना। उसके अंदर आयोडीन का आपको एक एस, तीन पी और तीन डी लेना पड़ेगा, टोटल सात, और उसको फ्लोरीन के सात हाँ, इलेक्ट्रॉन के साथ म्यूचुअल शेयरिंग कराना पड़ेगा। एक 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 सात बॉन्ड तैयार होंगी। उसका स्ट्रक्चर कैसा आता है? ऐसा, ठीक है ना। आयोडीन सेंटर में और सात फ्लोरीन लगे हुए, एक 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 ऑर्बिटल फ्लोरीन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ म्यूचुअल शेयरिंग करता और अपने पास में टोटल सात बॉन्ड तैयार होंगी। सात में से पांच जो बॉन्ड आती है वो प्लेनर आती और एक आती अबो द प्लेन, एक बॉन्ड आती है below the plane. Bond angle इसमें दो अलग अलग टाइप के आते हैं। जो प्लेनर रहते हैं उनके बीच में के बॉन्ड एंगल बहत्तर आते हैं। बहत्तर कैसे आता है सिंपल समझ में आ जाएगा आपको। थ्री सिक्सटी टोटल रहता है सर्कल और टोटल बॉन्ड कितने हैं उसमें पाँच, तो थ्री सिक्सटी डिवाइडेड बाय पाँच ऐसा आपको बहत्तर मिल जाता है, सेवेंटी टू। और जो परपेंडिकुलर है वो तो ठीक है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर मतलब क्या नाइन्टी नाइन्टी वाले। तो इसमें दो टाइप के एंगल देखने को मिलते हैं, एक आता सेवेंटी टू का और एक आता नाइन्टी का, ठीक है। सो होप आपको आज का लेक्चर अच्छी तरह से समझ में आया होगा। आप लोग यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, Apna Chemistry by Wajid Sir. Thank you, thank you very much.